So very good morning to everyone. आइए चर्चा करते हैं माइंड के बारे में कि ये माइंड है कहाँ पे, सर्चिंग माय माइंड, ठीक है, और माइंड को सर्च करके इसको कैसे <clears throat> ख़त्म किया जाए, ठीक है, इस बारे में हम चर्चा करेंगे। देखिए, इसके बारे में पहले मैं आपको एक कथा सुनाता हूँ, <clears throat> एक कहानी सुनाता हूँ, सुनिएगा। ये योग वशिष्ठ सार की कथा है। इसमें राम वशिष्ठ से कहते हैं कि काका ने कैसे सुप्रीम ज्ञान प्राप्त किया, ठीक है, सुप्रीम ज्ञान कैसे प्राप्त किया। <clears throat> तो वशिष्ठ उन्हें कहानी बताते हैं कि कैसे काका जो बृहस्पति के पुत्र थे उन्होंने कैसे ज्ञान प्राप्त किया। सुनो, काका को बचपन से ही ज्ञान प्राप्ति और संसार एक पिंजड़े और जेल जैसा लगता था। वो सोचता था कि ये संसार एक जेल है, <clears throat> ठीक है, ये कैद में है वो और उसे मुक्त होना है। और ये पहली शर्त भी है, अगर आपको यहाँ से निकलना है तो आपको पहले समझ में आ जाना चाहिए कि आप जेल में बंद हो, और अगर आपको समझ में आ जाता है तो सब ठीक है। फिर काका ने क्या किया, अपने पापा से पूछा, बृहस्पति जी से, कि मैं कैसे निकलूँ इस कैद से। तो उसके पापा ने कहा, टोटल रिनंसिएशन, पूर्ण त्याग करो। तो काका को उस समय ज़्यादा अनुभव नहीं था, तो काका ने घर बार और ये सब त्याग करके जंगल में चले गए तपस्या करने। अपना थोड़ा बहुत जो कुछ <clears throat> पहनते थे पहनते थे और वो तपस्या करने लगे। आठ साल बीत गए, आठ साल में उन्हें कोई ज्ञान प्राप्त नहीं हुआ। वो वापस पापा जी के पास आए, अपने बृहस्पति जी के पास, और पूछने लगे क्या करूँ मैं, आठ साल से यही कर रहा हूँ, कुछ हुआ नहीं मुझे, कुछ प्राप्ति नहीं हुई। तो फिर से उन्होंने पिताजी ने कहा टोटल रिनंसिएशन। तो वो फिर जंगल में गए, उन्होंने सोचा शायद ये जो कुछ बच गया है थोड़ा बहुत ये सब भी हटा दिया उन्होंने, कपड़े वपड़े और जो कुछ पहनते थे सब उतार के सब फेंक दिया। अब बिल्कुल <clears throat> तीन साल तक और तपस्या की, फिर भी कुछ प्राप्त नहीं हुआ। तो फिर बृहस्पति के पास गए, तो बृहस्पति ने कहा टोटल रिनंसिएशन का मतलब है, पूर्ण त्याग का मतलब है माइंड का त्याग कर देना, ठीक है, बस और कोई चीज़ का त्याग की ज़रूरत नहीं, बस माइंड को त्याग दो। तो बृहस्पति को लगा ठीक है, काका को लगा ठीक है, अच्छा ये है माइंड को त्यागना मेन। <clears throat> अब सवाल ये सामने उनके सामने पैदा हुआ काका के सामने कि माइंड है कहाँ। अब उन्होंने माइंड की खोज अंदर शुरू की कि माइंड कहाँ पर है भाई। तो उन्होंने देखा कि ये माइंड, उन्होंने देखा कि उन्होंने सोचा ऐसे कि भाई बॉडी वॉडी के जो, जो है, बॉडी तो माइंड है नहीं, तो अंदर ही कुछ माइंड होगा। तो उन्होंने थोड़ा बहुत विचार किया। काफ़ी समय विचार करने और कोशिश करने के बाद भी वो माइंड को नहीं खोज पाए। उन्होंने बहुत प्रयास किया कि माइंड क्या है, माइंड क्या है, उन्होंने प्रयास किया काफ़ी समय, लेकिन वो माइंड की खोज नहीं कर पाए। <clears throat> तो फिर वो अपने बृहस्पति जी के पास दोबारा गए कि भाई मैं माइंड नहीं खोज पा रहा हूँ, अब क्या करूँ मैं। तो बृहस्पति जी ने कहा देखो ऐसा करो, माइंड जो है, जिन्होंने जो माइंड को जाना है, वो ये कहते हैं कि माइंड ईगो है या आई है। क्या है माइंड? आई। ये जो आई है, यही ईगो, यही माइंड है। अच्छा तो और इसको खोजो और इसे, वैसे तो इसका अस्तित्व है नहीं आई का, लेकिन ये भ्रमवश ऐसा प्रतीत होता है। तो काका कहते हैं ये तो बहुत कठिन काम लगता है। वो कहते हैं वो बहुत आसान काम है, जैसे तुम एक हाथ में फूल लेते हो और उसे ऐसे करके दबा दोगे तो वो चूर्ण बन जाएगा, वैसे इस माइंड को भी ख़त्म किया जा सकता है इतनी ही देर में। तो वो बोले <clears throat> इतना आसान तो नहीं लगता, लेकिन वो कहते हैं ऐसा ही है क्योंकि ये है ही नहीं, ये खाली अब इम्परमानेंट चीज़ है, जैसे दिखाई देता है, आभासी है, ये एक इल्यूजन है। अगर इसको हटा दोगे तो तुम तुरंत मुक्त हो जाओगे और तुम अपनी लिमिटेशन से बाहर आ जाओगे। ठीक है। <clears throat> तो काका सोचते हैं, विचार करते हैं और वो मुक्त हो जाते हैं, <clears throat> वो आई को खोजते हैं। ठीक है। तो इस तरीके से बृहस्पति के पुत्र काका ने ज्ञान प्राप्त किया। ये स्टोरी मैंने आपको इसलिए बताई <clears throat> क्योंकि ये ज़रूरी है जानने के लिए कि पहले आई है क्या चीज़। अब सुनो, मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम इस माइंड को किस तरीके से किल कर सकते हो। <clears throat> देखो, पहले तो तुम्हें भी इसको पकड़ना होगा। पहली चीज़ तो ये है कि तुम्हें पता होना चाहिए कि तुम जेल में कैद हो, तुम्हें प्रिजनर, तुम्हें इस पिंजड़े से निकलना है। अगर तुम्हें इसका कंसेप्ट क्लियर है <clears throat> तो तुम तैयार हो। तुम्हें थोड़ी इंक्वायरी की होनी चाहिए, <clears throat> तुम्हारी प्रार्थनाएं सच्ची होनी चाहिए कि मुझे मुक्ति चाहिए। ठीक है, तुम्हारी प्रार्थनाएं अगर सच्ची होंगी तो परमेश्वर तुम्हें देगा। तुम्हें परमेश्वर के नाम को <clears throat> जपना होगा या चैंट, जिसे कहते हैं चैंटिंग द नेम, ऐसे जपो जप करना पड़ेगा, उससे हृदय की शुद्धि होती है। ये चार चीज़ें हैं जिनके द्वारा तुम इधर माइंड को और <clears throat> तुम योगासन और क्रिया के द्वारा भी पांच चीज़ें कह सकते हो। और समुचित प्राणायाम, आहार, आचार विचार और आहार विहार जो भी कुछ तुम करते हो उस पर सब पे कंट्रोल करके एक सामान्य गृहस्थ होते हुए भी तुम ये सब कर सकते हो। ठीक है, इतनी चीज़ें तुम्हारे पास होनी चाहिए कि अगर तुम वास्तव में इस माइंड से माइंड को ख़त्म करना चाहते हो। उसके बाद जब तुम इतने अगर <clears throat> कर पाओगे तो थोड़ा बहुत इतना भी अगर तुमने कर लिया, ठीक है, तो तुम फिर अभ्यास योग में आओ। तुम सर्च करो कि तुम्हारा ईगो कहाँ पर चल रहा है, कैसे ये काम करता है, इसकी इंक्वायरी तुम्हें करनी पड़ेगी। ठीक है, you have to inquire about this, this is very important. अगर तुम इसकी इंक्वायरी करोगे तो तुम पाओगे कि ये कहाँ पर है। कैसे करोगे इंक्वायरी? जैसे मान लो किसी ने तुमसे कहा कुछ जो बात तुम्हें अच्छी नहीं लगी, मान लो किसी ने तुम्हें गाली दी, ठीक है, तुम गधा हो, कोई भी गाली दे दी मान लो, <clears throat> या कोई तुम पे किसी ने कमेंट कर दिया, तुम्हें गुस्सा आ जाती तुरंत, ठीक है। अब जब तुम्हें जैसे ही तुमने कमेंट किया, अब उस प्रोसेस को थोड़ा स्लो करके देखो, ठीक है, तुम उस प्रोसेस को थोड़ा स्लो करो और उसकी एनालिसिस करो कि इसने ऐसा कहा, तुम एक खुद की ही एक स्टेज बनाओ, ठीक है, इसने ऐसा कहा और मैंने ऐसा रिएक्ट किया, ठीक है? अब जब तुम उस चीज़ की एनालिसिस करोगे कि जब ये बात कही गई तो कहाँ से क्या चीज़ निकली। जैसे मान लो किसी ने कहा तुम गधे हो तो तुरंत ही यहाँ से भी आवाज़ आएगी तुम भी बहुत बड़े गधे हो। तो ये जो बोल रहा है तुम भी बहुत बड़े गधे हो, यही है आई ईगो। उसको देखो उस समय, उसकी इंक्वायरी करो, हाँ ये है, और तुम देखोगे कि वो ख़त्म हो जाएगा। और तुम्हें उस चीज़ पे क्रोध नहीं करना है, वहाँ पे उस मोमेंट पे उसको रीड करना है। You have to read that particular thought. तुम समझ रहे हो? उस पर्टिकुलर थॉट को, क्योंकि ये माइंड कुछ है नहीं है, है थॉट ही, ठीक है? तो इसे ऐसे करके रीड करना पड़ेगा तुमको। और जब तुम उस थॉट को रीड करोगे उस टाइम पर, ठीक है, कि हाँ ऐसा है, ये आ रहा है, ये हो रहा है, तो वो तुम उसे ख़त्म कर सकते हो। तो धीरे धीरे करके जब तुम इसका लगातार अभ्यास करोगे तो धीरे धीरे करके माइंड डिसॉल्व हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो जान जाएगा कि तुम मुझसे बलशाली हो। शेर को देख के चूहे गीदड़ सब भाग जाते हैं, ठीक है। तो अगर वो जानता है कि तुम एक शेर शेर हो तो तुम वो भाग जाएगा। तो तुम्हें उस मोमेंट का अध्ययन करना पड़ेगा, ठीक है। You have to उस मोमेंट के अध्ययन की आदत डालनी है। मान लो किसी ने तुम्हें कोई कमेंट किया, ठीक है, तुमने फेसबुक पे कोई पोस्ट डाला या इंस्टा पे कोई पोस्ट डाला <clears throat> और किसी ने कोई कमेंट किया, तो उस कमेंट के रिएक्शन में वो अच्छा नहीं था, जो तुम्हारा रिएक्शन जाता है वही आई ईगो है, ठीक है, वही तुम्हारा आई है। उसको वहीं पे रोको और वहीं पे मारो उसको, वही पॉइंट है। और इसी चीज़ की प्रैक्टिस करो, वो मर जाएगा। और फिर तुम देखोगे कि तुम ही सब जगह हो, फिर तुम अपने आप ही तुम्हें इनलाइटमेंट या सुप्रीम कॉन्शियसनेस से तुम मिल जाओगे। और वो जब आएगा उसको आने जाने देना, उस पर उससे बहस मत करना, ठीक है। वो आता है, वो आता है फिर वो चला जाता है, वो आता है फिर वो चला जाता है, उससे बहस और उससे झगड़ा नहीं करना, उसे जाने आने दो और जाने दो, वो तुम्हें छेड़ेगा नहीं, तुम अपने आप को डिस्टर्ब मत करो। इस अभ्यास को करो और उस अभ्यास को करो, रीडिंग का अभ्यास और आने जाने के अभ्यास से मुक्त कर सकते हो, तो तुम माइंड को मार दोगे, ठीक है। Thank you.